सब्सक्राइब कीजिए बी न्यूज़ चैनल को और सबसे पहले ताजा खबर जानने के लिए इस बेल आइकन को भी दबाएँ।
केरल में बारिश का कहर जारी, सड़सठ लोगों की मौत, सभी चौदह जिलों में रेड अलर्ट घोषित। राज्य के सभी चौदह जिलों में रेड अलर्ट घोषित किया गया है। दक्षिणी रेलवे और कोची मेट्रो ने गुरुवार को अपनी सेवाएँ निलंबित कर दी हैं। राज्य सरकार ने सभी स्कूलों और कॉलेज को शनिवार तक बंद रखने का आदेश दिया है और इस दौरान होने वाली सभी परीक्षाओं को भी रद्द कर दिया गया है। राष्ट्रीय आपदा बल ने 926 लोगों को पतनमथिट्टा, कोझिकोड, एर्नाकुलम, त्रिशूर और अलप्पुझा से सुरक्षित निकाला। राज्य में इससे पहले 1924 में बाढ़ से ऐसी ही तबाही मची थी। पीएम मोदी ने ट्विटर पर लिखा कि मैंने केरल में मुख्यमंत्री पिनराई विजयन से दोबारा बात की। हमने राज्य में बाढ़ की स्थिति पर चर्चा की। रक्षा मंत्रालय से राज्य में बचाव और राहत कार्यों को तेज करने के लिए कहा गया है। मैं केरल के लोगों की सुरक्षा के लिए प्रार्थना करता हूँ। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने भी मुख्यमंत्री पिनराई से बात की। उन्होंने कहा कि केरल में बाढ़ को लेकर मेरी केरल के सीएम से बात हुई है। केरल में बाढ़ के हालात देखते हुए केंद्र अतिरिक्त एनडीआरएफ की टीमों को केरल भेज रहा है। हम हर संभव सहयोग दे रहे हैं और लगातार सीएम के साथ संपर्क में बने हुए हैं। अलपुझा तट पर बुधवार को एक नौका डूब जाने से तीन मछुआरे लापता हो गए हैं। नौका पर सात मछुआरे सवार थे। मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने सचिवालय में आपात बैठक की। बैठक में केंद्र से नौसैनिक हवाई अड्डे पर छोटे विमान लैंड कराने की अनुमति मांगने का फैसला लिया गया है। कोचीन हवाई अड्डे के प्रवक्ता ने कहा कि लगातार पानी बढ़ने के कारण शनिवार दो बजे दिन तक संचालन निलंबित रहेगा। हवाई अड्डा कर्मचारी बाढ़ का पानी निकालने में जुटे हैं। इस दक्षिणी राज्य में एक सप्ताह पहले मौसम का रुख आक्रामक हो गया था। अधिकारियों को खतरनाक स्तर तक भर चुके 35 जलाशयों से पानी छोड़ने के लिए विवश होना पड़ा। बाँध खोलने के कारण इसकी नदियों का बहाव तीव्र हो गया। राज्य के मुख्यमंत्री ने ट्विटर पर कहा है, वर्तमान में राज्य के 35 जलाशयों से पानी छोड़ा जा रहा है। राज्य के कई जिले बाढ़ की चपेट में हैं। मौसम विभाग ने शनिवार तक राज्य में भारी बारिश होने की चेतावनी दी है। पिछले सप्ताह बारिश और बाढ़ की चपेट में आने से सैकड़ों घर तबाह हो गए। मसाले और कॉफी के लिए मशहूर इस राज्य की फसलें भी तबाह हो गई हैं। केरल राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि मई से राज्य में 200 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और बड़ी संख्या में विस्थापित हुए हैं। रात दो बजकर पैंतीस मिनट पर मुल्लापेरियार बाँध का गेट खोलने के बाद इडुक्की जिले में अधिकारी सतर्कता बरत रहे हैं। इस बाँध में पानी 140 फीट का स्तर पार कर गया।
बांध के आसपास रहने वाले लोगों को मंगलवार को ही दूसरी जगह ले जाया गया। एक अनुमान के मुताबिक पचास हजार लोगों को राहत शिविरों में रखा गया है और आठ हजार करोड़ रुपए की फसलें और संपत्तियां तबाह हो चुकी हैं। कमीशन ने बताया कि दोनों से निकलने वाले कुल पानी एक दशमलव चार लाख क्यूसेक के दो दिन में मेटूर बांध तक पहुंचने की संभावना है। नौ जिलों कृष्णगिरी, धर्मपुरी, सलेम, ईरोड, नमकल, करूर, त्रिची, थंजावुर और नागपट्टिनम में चेतावनी जारी करते हुए कमीशन ने कलेक्टरों से जरूरी कदम उठाने को कहा है। तिरुवनंतपुरम, कोलम, अलपुझा, पठनमिता, कोट्टायम, इडुकी, एर्नाकुलम, त्रिशूर और कोझिकोड में 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तेज हवाएं चल रही हैं। इडुकी में मुलापेरियर बांध में पानी का स्तर बढ़ने से इलाके में समस्या गंभीर होने लगी है। पेरियार नदी के पास से करीब 4000 परिवारों को राहत शिविरों में ले जाया जा चुका है। उधर एर्नाकुलम में सत्रह हजार नौ सौ चौहत्तर लोगों को एक सौ सत्रह राहत शिविरों में ले जाया गया। इस बीच राजधानी तिरुवनंतपुरम के कनामूला से देशभक्ति की मिसाल कायम करती तस्वीर सामने आई है। यहाँ के लोगों ने बाढ़ के बीच पानी में खड़े होकर स्वतंत्रता दिवस पर तिरंगा झंडा लहराया। तस्वीर से बाढ़ की स्थिति का पता चलता है क्योंकि ये लोग कमर तक पानी में डूबे हैं, लेकिन इससे उनके जज्बे पर कोई फर्क नहीं पड़ा। ऐसी ही एक तस्वीर पिछले साल असम के धुबरी जिले से आई थी, जहां।